तो पहले तो सभी को हैप्पी फ्रेंडशिप डे, क्योंकि यार आप सभी दोस्त जैसे हो, भाई जैसे हो, तो सभी लोगों को हैप्पी फ्रेंडशिप डे। तो आज की वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि नेक्स्ट यहाँ से बिटकॉइन का क्या मूवमेंट रह सकता है, क्या मार्केट के अंदर ये बुल रन आ चुका है और अब कौन से ऐसे कॉइन्स हैं जो यहाँ पे पंप करने वाले हैं और जो आपको यहाँ पे प्रॉफिट दे सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जो भी मैंने यहाँ कॉइन सर्च करे थे काफ़ी अच्छा आपको प्रॉफिट दे रहे हैं, चाहे वो इथीरियम क्लासिक ही क्यों ना हो। मैंने आप लोग को forty three, forty four dollar के अंदर बताया था, अभी आप इसका प्राइस देख सकते हो यहाँ पे फिफ्टी टू डॉलर के भी ऊपर यहाँ पे जा चुका है। बाकी यार बस जल्दबाजी मत किया करो, मैं कोई भी कॉइन बताता हूँ तो वो सोच समझ के ही बताता हूँ, आज नहीं तो कल वो पंप करना ही है उसको, तो थोड़ा सा वेट कर लिया करो। तो सीधे हम यहाँ पे आते हैं बिटकॉइन के ग्राफ के ऊपर और देखते हैं कि क्या मूवमेंट यहाँ पे रह सकता है। तो करंटली अगर आप इसका प्राइस देखोगे तो फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के ऊपर यहाँ पे होल्ड करा हुआ है और अभी तक जो मैं बात कर रहा था आपसे कि forty thousand four hundred dollar पे गिरेगा तो वहाँ से सपोर्ट मिलेगा, वहाँ पे अभी तक गिर के फ़िलहाल नहीं आया है प्राइस और यहीं पे अभी होल्ड कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर पे जो ये रेजिस्टेंस है इसको तोड़ के यहाँ पे ऊपर जाने की। तो यहाँ पे लगभग दो टाई ऑलरेडी यहाँ पे ले चुका है और यहाँ काफ़ी ज़्यादा आप चांसेस रहते हैं कि ऊपर से जो है यहाँ से रिएक्शन दोबारा मिले और नीचे की साइड डंप करके प्राइस आए। तो यहाँ पे दो रेस दो हमारे सपोर्ट जोन रहेंगे। पहला तो यहाँ पे thirty eight thousand five hundred dollar पे रहेगा, जो कि हमारा मेन सपोर्ट है, जहाँ से पिछली बार भी अभी बाउंस बैक करा था, और जो उससे पहले सपोर्ट रहेगा वो रहेगा forty thousand four hundred dollar पे। तो मेनली ये दो हमारे सपोर्ट यहाँ पे रहने वाले हैं जहाँ से इसका प्राइस चांसेस रहेंगे कि बाउंस बैक करने के। तो आप यहाँ पे अगर प्राइस गिर के आता है तो एक बार ज़रूर से देख लेना एक शॉर्ट एंट्री लेने का। बाकी यार एक चीज़ का यहाँ पे ज़रूर से ध्यान रखो कि अगर हिस्ट्री के हिसाब से आप देखोगे तो मार्केट में अभी एक बड़ा डंप आना बाकी है, तो उस हिसाब से यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो को रखो और थोड़ा अमाउंट I N R में बचा के रखो कि अगर बड़ा डंप आता है एकदम से तो वहाँ पे भी आप एंट्री ले सको। बाकी करंटली जो यहाँ पे मार्केट की सिचुएशन है वो काफ़ी अच्छी यहाँ पे दिख रही है और मार्केट में बुल रन हमें आता हुआ दिख सकता है। अभी पूरी तरीके से यहाँ पे बुल रन नहीं आया है, ये ध्यान रखना, ये बुल मार्केट अभी नहीं है ये पूरी तरीके से। बुल मार्केट होती तो ये रेजिस्टेंस छोटे मोटे ऐसे तोड़ता हुआ ऊपर निकल जाता प्राइस। बाकी आज जो मंथली कैंडल क्लोजिंग थी वो यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के ऊपर हुई, तो वो काफ़ी अच्छी बात है। और कल जो है वीकली कैंडल क्लोजिंग है तो वो अगर साढ़े पाँच बजे सुबह में यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के ऊपर होती है तो वो काफ़ी और ज़्यादा बेटर रहेगा वहाँ पे, क्योंकि लगभग पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर आप यहाँ पे देखोगे तो वीकली क्लोजिंग और मंथली क्लोजिंग दोनों यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के ऊपर नहीं हुई थी। तो ये चीज़ पहली बार यहाँ पे होगी और ये हमारे लिए काफ़ी एक पॉजिटिव चीज़ रहेगी अगर यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के ऊपर होती है वीकली क्लोजिंग भी। और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चांसेस भी रहेंगे कि जो ऑल्ट कॉइन्स अभी पंप नहीं कर पाए, परफॉर्म नहीं कर पाए, वो वहाँ पे परफॉर्म कर जाएं कल के बाद से। बाकी एक चीज़ मैं आप लोगों से सभी से कहना चाहूँगा कि हर टाइम कॉइन्स को बाय करने का टाइम नहीं होता है, कभी-कभी हमें अपने पैसों को यहाँ पे होल्ड भी करना पड़ता है और थोड़ा वेट करना पड़ता है डिप का। और जब डंप पे मार्केट थी तब मैंने आप लोगों को बहुत कॉइन्स बाय करने के सजेस्ट करे थे और आज वो यहाँ पे चालीस चालीस परसेंट, पचास पचास परसेंट यहाँ पे बढ़ चुके हैं और आपको प्रॉफिट दे रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ा जितना हो सकते थोड़ा होल्ड करो और थोड़ा डिप में लेने की कोशिश करो। बाकी यहाँ पे कुछ कॉइन्स जो अभी नहीं बढ़े उनके अंदर आप यहाँ पे एंट्री देख सकते हो। मेनली यहाँ पे अगर आप यू और डोज कॉइन के अंदर थोड़ा देखते हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कहाँ पे लेना है, कैसे लेना है, वो भी आपको वीडियो में आगे बताता हूँ। बाकी यहाँ पे आर एल सी भी कॉइन है जिसमें एंट्री देख सकते हो, क्योंकि फ़िलहाल वो अभी डंप में है। तो जो भी यहाँ पे डंप में कॉइन है उनके अंदर एंट्री देने की यहाँ पे कोशिश करो और ध्यान रखना यहाँ पे जो जेन्युइन कॉइन्स हैं उन्हीं के अंदर यहाँ पे एंट्री लेना। तो फिलहाल यहाँ पे डोज कॉइन को लेकर रिसेंटली कोई भी एलॉन मस्क की तरफ से ट्वीट वगैरह यहाँ पे तो नहीं आया है, लेकिन जैसे ही यहाँ पे एलॉन मस्क ट्वीट करते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम से उन्होंने यहाँ पे ट्वीट नहीं करा है और वो लगभग हर महीने के अंदर एक दो बार ट्वीट ज़रूर करते हैं, तो अगस्त के अंदर इस, इनका ट्वीट ज़रूर यहाँ पे आएगा डोज कॉइन को लेके। और जैसे इनका ट्वीट आएगा तो मार्केट यहाँ पे स्टेबल है ही और डोज कॉइन आपको अच्छा खासा यहाँ पे पंप होता हुआ दिखेगा। तो वेट कर रहे हैं इसका ट्वीट का, और जैसे यहाँ पे ट्वीट आता है मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप के अंदर बता ही दूंगा। तो टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने ज्वाइन नहीं कर रखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन भी कर सकते हो। तो अब यहाँ पे चलते हैं हम डोज कॉइन के ग्राफ पे, और करंटली इसका प्राइस यहाँ पे देखो तो फिफ्टी सिक्सटीन रुपीज़ के ऊपर चल रहा है। और कल की वीडियो में मैंने आपको लोगों को इसको बताया था कि 15.5, 15.6 तक था प्राइस, वहाँ पे मैंने कहा था बाइंग ले लो और 16 के ऊपर सेल कर देना, और आज ही हो गया प्राइस। तो मतलब यार जो भी प्रिडिक्शन दे रहा हूँ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा काम आ रही है, हेल्पफुल रह रही है, तो लाइक ज़रूर कर दिया करो वीडियो को, इतना तो आप लोग भी कर सकते हो यार। तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से करा करो। तो करंटली इसका प्राइस यहाँ पे सिक्सटीन रुपीज़ के ऊपर है और अभी बाइंग लेना ठीक यहाँ पे नहीं है, मैं सीरियसली बताऊँ तो। यहाँ पे आपको 15.5 एटलीस्ट देखना होगा जोन कि उसके अंदर ही बाइंग लो और वहीं पे बाय करने की थोड़ी कोशिश करो। बाकी यहाँ पे अगर जैसे ही ट्वीट आता है एलॉन मस्क का, वैसे ही यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म बाइंग ले लेना, क्योंकि ट्वीट आते ही उसका प्राइस बढ़ना है, ये कंफर्म है यहाँ पे। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बिटकॉइन 41,000 डॉलर के अगर ऊपर यहाँ पे होल्ड करता रहा और कोई ट्वीट आ गया एलॉन मस्क का, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा पंप कर सकता है डोज कॉइन। और अगर ट्वीट नहीं भी आता है तब भी इसके चांसेस हैं यहाँ पे पंप करने के, क्योंकि पिछली बार जब फोर्टी थाउजेंड डॉलर के ऊपर था बिटकॉइन का प्राइस तो यहाँ पे ये ट्वेंटी रुपीज़ तक गया था इसका प्राइस। नेक्स्ट यहाँ पे जो मैं कॉइन सजेस्ट करूँगा, जो मैंने पर्सनली भी यहाँ पे बाइंग ली है, seventy five point one four पे मैंने बाइंग ली है यूएसडीटी के अंदर। और आप लोगों को भी सजेस्ट करूँगा कि seventy four, seventy five point one four के आसपास अगर प्राइस जाता है या seventy five point one five के अंदर जाता है इसका प्राइस, तो वहाँ पे बाइंग ले लेना, वहाँ पे आपको ये अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। क्योंकि इसका ग्राफ देखो तो अप डाउन अप डाउन ही आपको दिखेगा पूरे ग्राफ के अंदर। और इसका प्राइस यहाँ पे बेसिकली 75 से लेके 76 के बीच में ही मूव कर रहा है अभी कुछ दिनों से। और यूएसडीटी एक ऐसा कॉइन है जो आपको यहाँ पे बड़ा लॉस भी नहीं देगा और बड़ा प्रॉफिट भी नहीं देता, सही बताऊँ तो। लेकिन यहाँ पे आप डेली ट्रेडिंग के बेसिस पे या फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के बेसिस पे इसको लेके चल सकते हो। वहाँ पे आप इससे थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट निकाल के भी अच्छा प्रॉफिट बुक कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा रिस्की कम है कॉइन, यहाँ पे रिस्क ज़्यादा नहीं है, ये मोस्ट स्टेबल कॉइन में आता है टीथर जो है यूएसडीटी, तो इससे आप डेफिनेटली यहाँ पे ट्रेडिंग कर सकते हो। तो बेसिकली ये जो एरिया रहेगा हमारा 75.15 के अंदर ये बाइंग एरिया रहेगा, और ऊपर वाला जो ये एरिया रहेगा यहाँ पे 76 के ऊपर वो हमारा सेलिंग एरिया रहेगा। तो इस हिसाब से आप यूएसडीटी के अंदर यहाँ पे ट्रेडिंग कर सकते हो।
बाकी मैं अपना पर्सनली बताता हूँ कि मैं मतलब जो भी यहाँ पे आपको सजेस्ट करता हूँ और बताता हूँ वो मैं पर्सनली खुद करता हूँ, तो अपने ऊपर अप्लाई करने से पहले एक बार अपनी रिसर्च ज़रूर करना और टोटली किसी के ऊपर डिपेंड रहना ठीक नहीं रहता। मैं आपको लोगों को नहीं कहता कि इन्वेस्ट करो, मैं अपना सिर्फ बताता हूँ कि मैं इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ, आपको ठीक लगे तो करो, ठीक नहीं लगता तो मत करो। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मिलते हैं एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। और कल की वीडियो में मैं आपको काफ़ी स्पेशल चीज़ बताने वाला हूँ, तो तैयार रहना कल की वीडियो के अंदर। बाकी गुड बाय, टेक केयर।